एरवाई एरवाई।
आओ आओ सुनो कहानी, सुनो कहानी।
जहाँ है डरपोक राजा, बहादुर रानी और उड़ती मछली और तैरती शेरनी।
आओ आओ सुनो कहानी, सुनो कहानी।
चीनू को अपने पिताजी का हाथ बटाना अच्छा लगता है। वे कबाड़ी वाले का काम करते हैं और उन्हें बहुत किस्म का सामान मिलता है। कभी कभी ये चीनू के बहुत काम भी आता है। सुनते हैं कहानी कबाड़ी वाला। Original story Cheenu's gift by Sridala Swami. Hindi में अनुवाद Manisha Chaudhry, चित्रांकन सुविधा मिस्त्री, प्रकाशन Pratham Books. कहानी सुना रही है Asawari Doshi. और ऐसी बहुत सारी कहानियां सुनने के लिए हमारी वेबसाइट पर ज़रूर पधारिएगा W W W dot books that speak dot com. सुनते हैं चीनू की कहानी। स्कूल की छुट्टी होने में पाँच मिनट रह गए थे, पर चीनू और इंतज़ार नहीं कर सकता था। उसने बाहर देखा, वहाँ कोई नहीं था। तभी कहीं पास से घंटी की टनटनाहट सुनाई दी। Ton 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 ton. Cheenu, क्या हो रहा है? टीचर ने कहा। सॉरी अक्का, चीनू बोला। अब वो क्या है कि। तभी ही पेपर वाला पेपर, पुराने अखबार, कबाड़ी। चीनू के पिता कबाड़ी वाले ने गाकर पुकारा। चीनू की मुस्कुराहट बाहर तक चमक रही थी। स्कूल की घंटी बजी। चीनू पिताजी के पास दौड़कर पहुंचा। चेहरे पर बड़ी सी मुस्कान खेल रही थी। स्कूल में वो अकेला बच्चा था जिसके पिताजी उसे लेने आते थे। चीनू कूदकर ठेले पर जा बैठा और उसने अपने पैर लटका लिए। पिताजी ने ठेले को धक्का दिया और जोर से पुकार लगाई, पेपर वाला कबाड़ी। चीनू ने भी पुकार लगाई। वाह, दोनों की क्या जोरदार आवाज निकली। जब एक चौकीदार ने उन्हें रोका, चीनू नीचे कूदा। एक खाली बोरी लेकर वो अपने पिताजी के साथ गया। आज उन्हें जो भी सामान मिलेगा वो इस बोरी में भरा जाएगा।
इस घर से अखबार, उस घर से अखबार और पत्रिकाएं, नीचे वाले घर से अखबार और पत्रिकाएं और खाली बोतलें। चीनू दौड़कर ठेले से एक और खाली बोरी ले आया। वो लिफ्ट में ऊपर जाने वाले थे। चीनू की आंखें बड़ी बड़ी और गोल हो गई। पांचवी मंजिल से अखबार और पत्रिकाएं, बोतलें, डिब्बे और किताबें मिली। जब तक उसके पिताजी उस महिला से बात कर रहे थे, चीनू ने सब सामान ऐसे समेटा कि किताबें सबसे ऊपर थी, जहां वो उन्हें देख सकता था। अब तो ठेले को धक्का देने के लिए चीनू को पिताजी का हाथ बटाना पड़ा। घर पर सब सामान सहेज कर रखने के बाद चीनू के पिताजी ने उसे बुलाया। तुम्हारे लिए कुछ है, वे बोले। वही किताब जिसे चीनू पूरी दोपहर भर देखता रहा था। शुक्रिया पिताजी, चीनू बोला। उसके बाद रात को खाने के लिए उन्हें उसे तीन बार बुलाना पड़ा।
आ, कहानी खत्म। मुझे और एक सुननी है, उसके बाद और एक।
अच्छा अच्छा, आपको भी सुननी है ना और कहानियाँ? तो चलो मेरे साथ W W W dot books that speak dot com पर।
एरवावी एरवावी।